हाई गाइस वेलकम बैक टो आवर चानल कभूतरी जी किंग्या पर दीखिए गाइस यह दो डाने अभी तक खा रहे हैं यह सारे भी खा के उतर पर चल गए है गाइस एच्छे थे डिया अच्छतरा से उठा लेते हैं वह फिस्टम में भूती अच्छा रहे यह यहए समय केज केज में बंकर गए ही दाने पानी का ठाकने से वह नकी इम्मूनेटी सिस्टम उतना ठीक नहीं बन पाता है है गाइस लेकिन थोड़े बहुत लोगों केज में ही ग्रेड गेर अभी प्रवेट कर देते हैं क्या लिश्म केड यह पूरे भी वह अच्छे तरह से रहेंगे गाइस इनकेस आपके पास नहीं है तो ऐसा खुला छोड़ना जरूरी है गाइस इसके बाद में गुड्नियूस है घाइस है है आपड़कि है हमारी एकांटेल गी है तो अब अब आ जिक है आपको बता देगा आप तो यह दि pattने करने करने मा लाव बाद और यह देखने के लाइक हो गया जो बढ़े बढ़े हो चुके हैं चो थोड़ा बहुत भाहर छोड़ जाता हूं कि दूसरे बच्चा या शच करह निक्ला है जाए इस देखिए बहार ही इनको दाने खनाने के लिए कि यह फिमिल भोती हमारी की करीब है इसलिए यह अच्छे तरह रहा है कि यह देखिए इनका फूरी इनका पूरी फैमिली गाइस दो बचे और माबाप कि आजकर में एकला होके हमगा इस इनको देखने के लिए एक दो तीन दिन में हमारी सिस्टर वह आपसा जाएगी गाइस सबसे इनको मॉर्णिंग माई इविडिंग उन्हों अच्छे तरह देख लेंगे गाइस इनको सारा दिन केज में रखको पालना मुझे बहुत मुश्किल लगता है गाइस मुझे इसा पालना ठीक नहीं लगता है जो भी परिंदा हो जो भी मैं मैं शाक करता हो ना उसे मुझे खुली जाम में छोड़ना है जाइस महीं छोड़ने से मुझे भी शागू अच्छे तरा सी पूरी होगा में केज में रखके दाने पानी करने से मेरा शाख फूरा नहीं होगा राइस मुझे तो मेरा मानना यह यह गाइस देके सारे वीदरा चुकिए है यह बेस अबर से इंतजार है गाई तो दो सिराजी के पी केज में अंडे दालना है और यह दो फैंटेल ने भी अंडे देना है गाई अभी तक नहीं दिये है क्योंकि इनका वज़ा मुझे भी अभी तक नहीं मालों हो आए गाई जबी आप बचे भार छोड़ते हैं अच्छा तरह इनको ध्यान देना है गाई इस कवे वगेरा के कवे बास वगेरा के माल लेकर चल जाते हैं आजकल बास के शिकर भूज ज्याद हो चुके हैं इसलिए मैं इनको सारा दिन केज में ही बंद करना पड़ता है पहला इनको खुलिया में टॉंटिफॉर आवर्स इनको छट पर छोड़ को ही रहते हैं अभी वो कंडिशन नहीं है देखे गाई अच्छे तरह से थैंक्यू स्वामज आइस वीडिया आपको इंट्रस लाइगा तो लाइक किजिए शेयर किजिए और कामन किजिए गाई थ यंटिए थैंक्यू